In association with VVM Education Society, The Quartz Hotel, Dhaba Junction, Villa Camellia, Prashanti Construction Company Private Limited.
नमस्कार, आप देख रहे हैं news 18 Punjab Haryana हिमाचल और मैं हूं आपके साथ अंकिता दुबे। देवभूमि, हिम का आंचल हिमाचल, पर्यटन जिसकी पहचान। लेकिन क्या है हिमाचल में पर्यटन का मुकाम, Himachal Tourism, संभावनाएं और समाधान। जी हाँ, इसी विषय पर आज चर्चा करेंगे और हमारे साथ तमाम खास मेहमान जुड़े हुए हैं, क्योंकि पर्यटन को हिमाचल की अगर आत्मा कहा जाए तो गलत नहीं होगा और वजह यह भी है इन खा, तमाम खास मेहमानों के हमारे साथ जुड़ने के। सबसे पहले शुरुआत करेंगे, प्रेम सागर जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं जो कि वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट हैं और साथ साथ अगर कहा जाए कि पायनियर हैं ट्रैकिंग के तो कहना गलत नहीं होगा। इसके अलावा हमारे साथ नूरपुर से विधायक राकेश पठानिया जी भी जुड़े हुए हैं, भाजपा से वरिष्ठ नेता हैं। इसके साथ साथ हमारे साथ होशियार सिंह जी विधायक हैं देहरा से, निर्दलीय नेता, और हमारे साथ दिनेश ओसवाल जी भी हैं और जो कि निदेशक रिबाउंड इन्वायरोटेक कंपनी के हैं और पर्यावरणविद भी हैं। तो सबसे पहले सवालों का सिलसिला शुरू करेंगे, इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे और सवाल सबसे पहले राकेश पठानिया जी आपसे मेरा रहेगा। वर्तमान में हिमाचल की जो पर्यावरण की स्थिति है, साथ साथ पर्यटन की स्थिति है, इसको देखते हुए क्या लगता है, क्या कुछ संभावनाएं हैं पर्यटन को लेकर?
देखिए, Himachal Pradesh में पर्यटन को लेकर बहुत बहुत ब्राइट स्कोप है और जैसे आपने कहा कि एनवायरनमेंट और पर्यटन दोनों हैंड इन ग्लव इकट्ठे चलते हैं। और एक Himachal Pradesh एक ऐसी डेस्टिनेशन है जहाँ पे, जिसका हमारा स्लोगन भी है कि Himachal all all reasons and all seasons. और हिमाचल पर्यटन की और एनवायरनमेंट की बात करें तो हिंदुस्तान में हिमाचल से अच्छा पर्यटन स्थल नहीं आपको मिल सकता। और हिमाचल में टूरिज़्म को डेवलप करने के लिए बहुत बड़ा पोटेंशियल है जिसके ऊपर हमारी सरकार काम कर भी रही है और आने वाले दिनों में आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। अब हेली सर्विसेज हमने शुरू की हैं और आप देख रहे हैं कि चंडीगढ़ से अब हेलीकॉप्टर के माध्यम से आप 25-30 मिनट में शिमला पहुंच सकते हैं। हम लोग लगभग कोई 28 नए हेलीपैड्स को इस अगले छः महीने में तैयार करने का प्रयास कर रहे हैं। हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय जयराम ठाकुर जी बिल्कुल वचनबद्ध हैं टूरिज़्म को एक नई दिशा और एक नए स्थान पर ले जाने के लिए, एंड we expect कि a lot more to come in Himachal tourism.
चलिए, यही सवाल होशियार सिंह से भी जानने की कोशिश करेंगे। होशियार सिंह जी, सवाल आपसे यही है कि वर्तमान स्वरूप को देखते हुए पर्यटन के हिमाचल में क्या संभावनाएं दिखाई देती हैं आपको?
मैं समझता हूं कि जिस तरह से पूरे विश्व में जो टूरिज़्म की जो ग्रोथ हो रही है, अगर मैं उस चीज़ को हमारे हिमाचल से कंपेयर करूंगा तो हम बहुत पीछे हैं। हमें ज़रूरत है और टूरिज़्म को बढ़ावा देने की और नए साइट्स डेवलप करने की, क्योंकि इस वक्त जो टूरिस्ट आता है उनके पास गिने चुने साइट्स हैं, गिने चुने जगह हैं जहाँ वे जाते हैं। हमें ज़रूरत है, हमारी सरकार को ज़रूरत है कि और ज़्यादा से ज़्यादा नई साइटें डेवलप करें, नए वाटर बॉडीज़ तैयार करें, नए ट्रैकिंग साइट्स करें तैयार, साथ ही में ग्लेशियर साइट्स, और ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो दें इंफ्रास्ट्रक्चर पर, सड़कों पर, रोपवे पर, जैसे हेली टैक्सी के बारे में बताया, it's a very good step by the government. और भी इस तरह से जो है ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो दी जाए ट्रांसपोर्टेशन पर। और जैसे आज ये हमारा जो स्टेट है, ये यहाँ कई किस्म के डिज़ास्टर भी होते हैं, कई अब फंस जाते हैं लोग, तो उनके रख रखाव के लिए, उनके बचाव के लिए भी हर सुविधा फैसिलिटी होनी चाहिए।
जी, तो बात फैसिलिटीज़ पर आकर टिक जाती है, तो ये सवाल राकेश पठानिया जी से ही ले लिया जाए। सर, बेसिक एमिनिटीज़ की बड़ी कमी दिखाई देती है यहाँ पर, और बात की जा रही है कि नए टूरिस्ट स्पॉट्स क्रिएट किए जाएं जिससे कि पर्यटन को, टूरिस्ट को आकर्षित किया जा सके। क्या कुछ इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं?
देखिए, 98 में मैं जब पहली बार विधायक बना था तो मुझे वाइस चेयरमैन की जिम्मेवारी मिली थी पर्यटन निगम की। उसके बाद I was elevated to a chairman with complete independent charge. तब पाँच साल का मौका मुझे इंडिपेंडेंट चेयरमैन Himachal Tourism के रूप में काम करने का मौका मिला था। हमने तब काफ़ी अठारह उन्नीस नई साइट्स को आइडेंटिफाई किया था, उनको डेवलप किया था। होशियार जी ने ठीक कहा, Himachal has a potential for new sites. आज जो बेसिक प्रॉब्लम हमें आ रही है वो रोड जैम्स की आ रही है, ट्रैफिक जैम्स की आ रही है। आज मैकलोडगंज जाना हो तो आपको दो घंटे लग जाते हैं, शिमला से एक जगह से दूसरी जगह जाना हो तो दो घंटे लग जाते हैं, कसौली में आपका जाम है, मनाली में आपका जाम है, कुल्लू में आपका जाम है, डलहौजी में आपका जाम है। तो ये कुछ साइट्स हैं जो जहाँ पे Himachal Tourism जो है इन्हीं के बीच में विकसित रह के रह गया है। आज आज हमारी सरकार इसको अलग दृष्टिकोण से देख रही है। आज हम नई साइट्स को डेवलप करने के लिए हमने एक ऑलरेडी प्रपोजल जो है World बैंक को भेजा है। और मैं आपको लेटेस्ट बता दूं कि हमें अभी 1900 करोड़ रुपया जो है वो 19,000 करोड़ का पैकेज जो है एडीबी से अभी हमें हिमाचल में आया, जिसका डीपीआर अभी हम फाइनल स्टेज में फाइनलाइज कर रहे हैं। इसी को मद्देनज़र रखते हुए अभी हिमाचल सरकार ने हम छः विधायकों की टीम मेरे नेतृत्व में सिक्किम हम गए थे, होशियार सिंह जी भी मेरे साथ उस टीम में थे। हम वहाँ पे भी टूरिज्म को जो है स्टडी करके आए हैं। उसी रूप्स के ऊपर हम कुछ पैटर्न्स के ऊपर वहाँ पे जैसे they are much ahead in environment, in waste management, in organic productions. एक पहला ऑर्गेनिक स्टेट देश में डिक्लेयर हुआ। हम एक ज़िला अडॉप्ट कर रहे हैं। हमारा जो ट्राइबल है वो बहुत खूबसूरत है। I think it's better than any Switzerland और एनी एनी यूरोपियन डेस्टिनेशन। क्या हम उसको मार्केट कर पा रहे हैं? क्या आज एक मास्टर प्लान हमारी सरकार बना रही है कि जैसे रोहतांग की टनल खुल जाएगी तो क्या ऐसा ना हो कि एकदम टूरिस्ट का इन्फ्लक्स जो है वहाँ पे एक एक रश, एक भीड़ के रूप में जाए और वहाँ का एनवायरनमेंट ख़राब हो जाए। उसके लिए ऑलरेडी हमने एक मास्टर प्लान बनाना शुरू कर दिया है ताकि हमारा जो टूरिस्ट हमारे ट्राइबल्स में जाए तो हमारे ट्राइबल्स का एनवायरनमेंट भी नीट एंड क्लीननेस भी और जो ग्रीनरी है और हमारा जो एक इको बैलेंस है और इको टूरिज्म को जो हम डेवलप करना चाह रहे हैं। अभी भी मैं डलहौजी से आ रहा हूँ एक टूरिज्म साइट को स्टडी करके। हम आज कल शाम को मैं कालाटोप में था जहाँ पे इको टूरिज्म को हम डेवलप कर रहे हैं। तो हम इसके ऊपर बहुत सीरियसली इस इस विषय पे काम कर रहे हैं।
अब आपने इको टूरिज्म की बात की है, वाटर स्पोर्ट्स की बात की है, तो एक सवाल दिनेश ओसवाल जी से भी बनता है। वाटर स्पोर्ट्स की अगर बात कर ली जाए तो क्या संभावनाएं आपको दिखाई देती हैं हिमाचल में?
हिमाचल एक ऐसा स्टेट है जहाँ टूरिज़्म की अपार संभावनाएँ हैं और उनको कैश करना मुझे लगता है कि हिमाचल गवर्नमेंट को करना चाहिए और कर भी रही है। मेरे हिसाब से पर्यावरण पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप पर्यावरण के साथ कदम ताल मिला के सिस्टम्स को डेवलप नहीं करेंगे तो आपके सिस्टम्स लॉन्ग लास्टिंग हो नहीं सकते। तो अभी तक जितना भी डेवलपमेंट हो रहा है, ऐसा नहीं है कि उसको पर्यावरण को इग्नोर किया जा रहा है, पर्यावरण को ध्यान रखा जा रहा है, लेकिन उससे आगे थोड़ा सा हमको सोचना पड़ेगा, हमको पर्यावरण की पल्स को पकड़ना पड़ेगा और उसको पकड़ते हुए ही हमें टूरिज़्म को डेवलप करना पड़ेगा। अगर हमने पर्यावरण को साथ रखते हुए टूरिस्ट डेस्टिनेशंस को हमने डेवलप किया तो फ्यूचर में हमारे कभी भी कोई भी क्राइसिस नहीं होंगे, चाहे आप वाटर क्राइसिस की बात करें या किसी दूसरे क्राइसिस की।
वाटर स्पोर्ट्स की बात हो रही है तो ऐसे में होशियार सिंह जी का कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्ट रहता है वाटर स्पोर्ट्स को लेकर। आपको सर याद भी होगा कि कुछ दिन पहले आपने पोंग डैम में वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ की बात की थी, उसके लिए क्या कुछ इनिशिएटिव लिया है आपने?
2014 में इन्वेस्टर्स मीट हुई थी मुंबई में, जो पिछली सरकार आई थी मुंबई, तो वहाँ पर हमने प्रपोजल दी थी 100 करोड़ की for the development of Pong Dam, water sports activities in the Pong Dam. हमारे पोंग डैम में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। फॉर एग्जांपल रायसर की गढ़ी एक आइलैंड है which is always covered with the water for the almost nine to ten months. दूसरा वहाँ बाथू टेम्पल है जो कि आठ महीने पानी के अंदर रह, रहता है। तो हमने प्रपोजल दी थी कि वहाँ अंडर वाटर एक्टिविटी स्टार्ट की जाए, स्कूबा डाइविंग जो कि हिंदुस्तान में बहुत कम जगह है, ना के बराबर है। अदर यदि स्कूबा डाइविंग चालू हो जाए तो it will be a very big potential in the area. As well as uh, I gave the proposal to make Pong Dam as a Dal Lake of Kashmir, जहाँ शिकारा, हाउस बोट्स, फ्लोटिंग रेस्टोरेंट्स वगैरह ओपन किए जाए, under water sports activity create किए जाए जो फॉरेन कंट्रीज़ में अवेलेबल है, न्यूजीलैंड में, बाली में, बैंकॉक, सिंगापुर, आप कहीं भी चले जाओ जहाँ पानी के खेल कूद की बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ है, लेकिन हमारे यहाँ एक भी एक्टिविटी वैसी नहीं है। So I gave that proposal कि अगर इसे हम यहाँ डेवलप करते हैं तो इससे बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट, बहुत बड़ा एक, एक इंडस्ट्री यहाँ खड़ी हो सकती है। साथ ही में बर्ड्स, जो हमारे यहाँ बर्ड्स आते हैं, साइबेरियन बर्ड्स आते हैं, उनके लिए बर्ड्स वॉचिंग टावर्स बनाए जाएं, वो साथ ही फोटोग्राफी के लिए इंकरेजमेंट की जाए। तो these are the all potential over here in this Pong Dam near by the area. So that proposal I gave in the 2014, but uh, nothing happened on that proposal. So again now as a MLA I am uh, trying to make it out, and this, ये जो सरकार है, सरकार भी कोशिश कर रही है to get all the permissions necessary.
देखिए, इसमें मैं एक ऐड ऑन करूंगा जो पोंग डैम की बात भी हुई और मैं उसके हेरिटेज टूरिज़्म पे बाद में आऊँगा।
पोंग डैम में हमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, हमने उसको बहुत स्टडी किया था। एक तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से वहाँ पे बड़े कंसर्न्स हैं। दूसरा जो जो पोंग डैम का जो सरफेस वाटर है वो बड़ा जिटरी है, which is not a calm lake. The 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 rays in the evenings and early mornings is very heavy. जो वहाँ पे जो वेव्स हैं वो बड़ी हैवी हो जाती है, उसके वजह से वहाँ पे बहुत प्रॉब्लम आ रही थी। हमारे 99 का प्रपोजल गया हुआ बीएमडब्ल्यू का, अब जाके परमिशन आई है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि ब्यूरोक्रेटिकली कितना टूरिज्म को कितना स्लो प्रोसेस है कि हम वहाँ पे जो कुछ एक्टिविटीज़ डेवलप करना चाह रहे थे। We already have bird watching towers there. This is has been declared as the biggest wetland of India. आज आज फॉरेन बर्ड्स को स्टडी करना हो, साइबेरियन बर्ड्स को स्टडी करना हो, तो पोंग डैम से बड़ा क्षेत्र नहीं है हमारे पास। जहाँ तक हमारे फोर्ट्स की बात है, हमारे किलों की बात है, Kangra fort is one of the richest forts, जिसके ऊपर हमने, हमारी सरकार ने सात करोड़ रुपया लगाकर इसकी पूरी ब्यूटिफिकेशन कराई थी, इसकी लाइट्स कराई थी। नूरपुर फोर्ट को हमने डेवलप किया था, कोटला फोर्ट को हम डेवलप करना चाह रहे हैं। प्रॉब्लम यहाँ पे ये आती है कि these are manned by ASI, Archaeological Survey of India. आज उनसे परमिशन लेने के लिए एक ईंट भी लगानी पड़े तो वहाँ पे एक साल लग जाता है। इसको अब हमने भारत सरकार से टेकअप किया है, हमने हमने ये इस बात को इसका एक, एक कोशिश की है कि ये this procedures should be simplified, क्योंकि इतना रिच पोटेंशियल है इन किलों के अंदर। और राजस्थान ने देखो उसको कैसे टैप किया, Rajasthan has tapped it so well. Their their heritage tourism is today the basic attraction of the foreign investment into into Rajasthan. हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि बहुत जल्द इसमें हमें रिजल्ट्स मिलेंगे।
दिनेश जी से हम जानना चाहेंगे, दिनेश जी क्या कोई ऐसा तरीका है, कोई ऐसा रोड मैप जिससे कि चीज़ों का निर्माण भी हो जाए, वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ की बात हो रही थी, और जो पर्यावरण के साथ तालमेल है वो भी बना रहे?
बेसिकली पर्यावरण के साथ तालमेल का मतलब होता है कि जो कोई भी अगर आप पर्यावरण की एक्टिविटी को देखें तो वो एक क्लोज लूप एक्टिविटी होती है। मीन्स कि नेचर में एक चीज़ बार बार रिसाइकिल होती रहती है। जैसे आप वाटर की बात करें तो हमारे पास में एक fix amount of the water है हमारी पृथ्वी के पास में, वो बार बार रिसर्कुलेट होता रहता है in the form of ice, in the form of water, anything else. तो उसी तरह से जो हमारे जो प्राकृतिक संसाधन हैं, हमें उसको क्लोज लूप में लेके आना पड़ेगा। जैसे कि वाटर एक्टिविटीज़ की बात हो रही है तो विधायक जी ने जो अभी पोंग डैम की बात करी, ये एक एक डेस्टिनेशन है। अभी हम इस तरह की बहुत सारी डेस्टिनेशंस क्रिएट कर सकते हैं, इस तरह की वाटर बॉडीज़ को क्रिएट कर सकते हैं। वाटर बॉडीज़ केवल आपके स्पोर्ट एक्टिविटीज़ के लिए ही नेसेसरी नहीं है, वाटर बॉडीज़ आपको रेगुलर वाटर सप्लाई के लिए भी ज़रूरी हैं। अगर आप टूरिस्ट को ये एश्योर नहीं करेंगे कि आपके पास में एमिनिटीज़ की कोई कमी नहीं है, जैसे कि वाटर की कोई कमी नहीं है, कभी शॉर्टफॉल नहीं होगा, तो हमेशा आपका जो टूरिस्ट है वो हमेशा आपको रेगुलरली वहाँ पर पहुँचता रहेगा।
लेकिन ये होगा कैसे, बहुत शॉर्ट में?
वो ऐसे होगा कि आपको वाटर बॉडीज़ डेवलप करनी पड़ेंगी। वाटर बॉडीज़ कैसे डेवलप करेंगे? अभी तो बरसात का मौसम है तो पानी जाके भर रहा है उन वाटर बॉडीज़ में, लेकिन उसके बाद अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है सैनिटेशन का। अगर विलेजेस की बात करें, आपने वहाँ वाटर बॉडी बना दी, तो जो विलेज का जो वेस्ट वाटर है, अगर आप उसको नेचुरली तरह से ट्रीट करके उसको लेक में डाल दें या पॉन्ड में डाल दें, तो आपका जो वाटर बॉडी है वो हमेशा राउंड द ईयर आपको उसमें पानी मिलेगा।
राकेश पठानिया जी, बेसिक एमिनिटीज़ की बड़ी समस्या है। आमतौर पर दिल्ली से, यूपी से, बिहार से टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं और टॉयलेट्स के लिए घंटों घंटों इंतज़ार करना पड़ता है कि कहीं टॉयलेट दिख जाए। इसी तरह की तमाम समस्याएं, होटल्स नहीं है, तीन से चार महीने जो पीक पर सीजन रहता है टूरिस्ट का यहाँ पर, उसके बाद सब कुछ खत्म। और उन तीन से चार महीनों में होटल्स इतने ज़्यादा खचाखच भर जाते हैं कि टूरिस्ट फिर होटल्स बना कर देते हैं और टूरिस्ट यहाँ आ नहीं पाते, और एक जो धब्बा लग जाता है कि वहाँ तो बेसिक एमिनिटीज़ ही नहीं, इसको ख़त्म करने के लिए क्या किया जा रहा है?
देखिए, इस पे एक मास्टर प्लान पूरा हमारी सरकार तैयार कर रही है। जहाँ तक बेसिक एम्यूनिटीज़ की बात है, दिस इज़ अ प्रॉब्लम. इस प्रॉब्लम को बड़ा गंभीरता से लिया जा रहा है। हमें आप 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 other side of the coin की क्यों नहीं स्टडी करते? हिमाचल एक जहाँ पे टूरिज्म के विशेष एंगल से माना जाता है, वहाँ रिलीजियस टूरिज्म में भी हिमाचल बहुत आगे है। हमारी जो पांच धाम है, हमारी चामुंडा माता है, हमारी चिंतपूर्णी माता, हमारी कांगड़ा माता है, ये जो हमारे इंपॉर्टेंट सभा स्थल हैं, यहाँ पे बहुत सा टूरिस्ट आता है जो केवल रिलीजियस टूरिज्म के लिए आता है। They don't spend anything. वो अपनी गाड़ियों में आते हैं, अपना खाना लेकर आते हैं, वो केवल गंद फैलाकर यहाँ से चले जाते हैं और जो हमारी बेसिक एमिनिटीज़ हैं टॉयलेट्स की, उनको बड़ा ख़राब करके जाते हैं। इसके बारे में हम उसको चेक कर रहे हैं कि हम एक क्लास टूरिज्म को कहाँ से अलग करें, एक लोकल टूरिज्म को कहाँ से अलग करें, रिलीजियस टूरिज्म और एक हाई एंड टूरिज्म को मिक्स ना कर पाएँ, इसके लिए विशेष अलग से हम एक योजना लेकर आ रहे हैं।
जी, लेकिन राकेश पठानिया जी, एक बात तो आप भी मानेंगे, आपने पिलग्रिमेज की बात की यहाँ पर कि जो श्रद्धालु टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं उनकी संख्या पिछले कुछ सालों में लगातार कम होती दिखाई दी है।
नहीं, ऐसा नहीं है जी, हमने उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लाना शुरू की हैं। वो क्या करते थे, गाड़ी के अंदर तीन तीन डेकर्स बनाते थे, एक ट्रक का एक्सीडेंट हुआ, पच्चीस लोग मर गए, छब्बीस लोग मर गए। हम लोग वो कहाँ एक्सप्लेनेशन देंगे? सरकार के लिए ये बहुत मुश्किल का एक administratively it is a very difficult question, how to answer that question. इसके लिए थोड़ी सी जब रिस्ट्रिक्शंस हुई हैं, ये हर जगह ये प्रॉब्लम आ रही है और उसमें अब इंप्रूवमेंट आ रही है। अब एक क्लास टूरिज्म भी थोड़ा सा आना शुरू हुआ है, जो गाड़ियों में आ रही है, जो फैसिलिटीज़ को ले रही है। मैंने आपको पहले भी कहा कि हम नए डेस्टिनेशंस को डेवलप करना चाह रहे हैं। जब नए डेस्टिनेशन को डेवलप करना चाह रहे हैं तो राउंड द ईयर हम करना चाह रहे हैं। आज देखिए रोहतांग पास में क्यों टूरिस्ट आ रहा है? Just because they want to have a glimpses of the snow. So now we developing nine new snow points.
जहाँ पे स्नो को देख लेंगे, हमारे पास एक अलग से एक एक एंगल होगा जहाँ पे हमारा टूरिस्ट जो है हिंदुस्तान का टूरिस्ट और विदेशी टूरिस्ट जो है वहाँ पे जा सकता है। इको टूरिज्म में हम कैंपिंग टूरिज्म लेकर आ रहे हैं। अब हमारी सरकार ने एक नई योजना शुरू की है 18 से 35 साल के बच्चों के लिए, हम उनको 50 से 60 लाख रुपए टूरिज्म में फाइनेंस कर रहे हैं। उसमें ब्याज पाँच परसेंट है, तीस परसेंट सब्सिडी है महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए पच्चीस परसेंट सब्सिडी है। वो पूरी वैन आप हम उनको डेवलप करके देंगे, उसके अंदर किचन है, उसके अंदर इको टॉयलेट्स हैं, टेंटिंग साइट्स हैं, पंद्रह टेंट्स वो लगाएंगे। हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री की एक एक नया विजन हम इसको लेकर आए हैं जो हमने इंप्लीमेंट करना धरातल में शुरू कर दिया। और ट्रैकिंग साइट्स की जहाँ तक बात करें, पाँच सौ नए ट्रैक्स हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं और उन ट्रैक्स को हम आइडेंटिफाई करके उनको पूरा प्लान कर रहे हैं कि उनका कैंपिंग साइट कहाँ पे होगी और ट्रैकिंग पॉइंट कहाँ से शुरू होगा, एंड कहाँ होगा, उसमें गाइड्स कौन होंगे, उनका कैंपिंग साइट्स कहाँ पे होगी। एक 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 ऑर्गेनाइज सेक्टर से पहली बार हिमाचल में टूरिज्म पे काम करना शुरू किया।
Prem Sagar ji, wild life expert रहे हैं आप, रिसर्च आप करते रहे हैं, क्या संभावनाएं आपको वाइल्ड लाइफ के लिहाज से पर्यटन की यहाँ पर बढ़ती हुई दिखाई देती है? उत्तराखंड में देखिए जिम कॉर्बेट है, सहारा के तर्ज पर क्या यहाँ पर भी कोई इसी तरह की सेंचुरी खोली जा सकती है और टूरिस्ट को आकर्षित किया जा सकता है?
वाइल्ड लाइफ एक बड़ा विस्तृत विषय है और मुख्यतः तो बात करें तो जैसे हम जल, जंगल, जमीन, जानवर, जड़ी बूटी और जैविक पदार्थ और जनमानस, छः सात तत्व आते हैं, इसी पर्यटन जुड़ा हुआ है। आपने बात की जिम कॉर्बेट की, we do have parks in Himachal Pradesh. Chetna park आपका यहाँ पर गुरपापुर में है। आपका अभी पौंग डैम की बात हुई तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो, and you will be surprised कि वो रामसर प्रोजेक्ट के तहत आता है, it's an international body. तो वहाँ पर जो बर्ड वॉचिंग के लिए लोग आते हैं, जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं, जो अभी जिक्र हुआ था कि साइबेरिया से आते हैं, जब birds from Eurasia, part of Switzerland as well, क्योंकि हमारा ये विषय रहा है तो इसके ऊपर काफ़ी कार्य हुआ है। तो वो उसके बाद आपका काला टॉप की बात है, वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है।
बिल्कुल।
आपका कुक्ती में आप जाएंगे तो स्नो लेपर्ड के लिए एक सेंचुरी पड़ी हुई है। स्पीति में भी है आईबेक्स एंड स्नो लेपर्ड का है। तो we do have this things, ये हमारे पास है। इसको कितना हम एक्सप्लोर कर पाए हैं और कितना बतला पाए हैं, काम करने की आवश्यकता है।
उस पर काम करने की जरूरत है। होशियार सिंह जी, जैसे कि प्रेम सागर जी बता रहे थे कि चीज़ें हैं लेकिन उसके बावजूद पर्यटन कहीं ना कहीं घटता हुआ दिखा है।
तो डिपार्टमेंट हम तो समझते हैं इस बात को, तो ये आवश्यक है कि इनके बारे
आपको वजह क्या समझ में आती है? क्या प्रमोशन की कमी है कि कोई और वजह?
जी, इसकी मार्केटिंग की कमी है, प्रमोशन की कमी है, इम्प्लीमेंटेशन की कमी है। मैं तो ये समझूंगा सरकार ने तो बहुत अच्छी अच्छी पॉलिसीज़ बनाई हैं, लेकिन जो इम्प्लीमेंटेशन जो प्रोग्राम है कहीं ना कहीं वो उसमें कमी नज़र आती है। आज जैसे प्रेम सागर जी ने बताया कि वाइल्ड बर्ड सेंचुरी है, पर मुझे नहीं लगता कि पूरे वाइल्ड बर्ड सेंचुरी में एक बेंच होगा बैठने के लिए किसी के पास। Not a single bench is there to sit and to oversee. Sunset point है, लेकिन कहीं वहाँ कोई पॉइंट नहीं है जहाँ लोग खड़े होकर सनसेट देख सकें या बैठ सकें या कोई होटल हो। तो ये कमियाँ तो ज़रूर है। और भी जितने सेंचुरियों का नाम लिया, उन कहीं भी किसी भी सेंचुरी में चले जाओ उसकी मार्केटिंग मार्केटिंग की बहुत कमी है, वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, होटलों की कमी है, वहाँ रहने के लिए कमी है, ये सारी चीज़ों की कमी है। और इस पर सरकार को बहुत ज़्यादा चिंता करनी चाहिए कि जो भी अब पैसा एडीबी का आ रहा है उन्नीस सौ करोड़ जैसे हमारे राकेश पठानिया जी ने जो बताया, तो उसका यूटिलाइजेशन उन सेक्टरों में करना चाहिए जहां कोई इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट नहीं हुई है। जहां ऑलरेडी डेवलपमेंट हो चुकी है वहां पैसा लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। नए नए जगहों पर ये पैसा लगना चाहिए ताकि नए जगह डेवलप हो, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो।
जी आ, सवाल आपसे राकेश पठानिया जी, सावन का महीना है, भगवान शिव का महीना माना जाता है और ऐसे में कांवड़िए अक्सर भगवान भोले के दरबार में पहुंचते हैं। मणिमहेश, क्यों ना इसको अमरनाथ की तर्ज पर डेवलप किया जाए जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट हिमाचल की ओर अट्रैक्ट हों।
देखिए, मणि महेश हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट रिलीजियस डेस्टिनेशन है और बहुत आस्था हम लोगों की उसके साथ जुड़ी हुई है और बहुत स्ट्रांग आस्था है और लाखों के हिसाब से जो लोग यात्रु जो है श्रद्धालु वहाँ जाते हैं। हमने आदरणीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन किया, वो आ, शायद आएँ इस कार्यक्रम को ओपनिंग के लिए आएँ, खुद वो मणिमहेश जाने का प्रोग्राम बना रहे हैं। तो मेरा आपसे निवेदन ये है कि मणिमहेश बहुत आ, बड़े स्तर पर इस साल जो है उसके जो नई मेला कमेटी बनाई गई है और उसमें जो <clears throat> नए रूल्स एंड रेगुलेशन हम ला रहे हैं, बहुत ईज़ की है हमने। पहले हर बात के ऊपर फीस लगती थी, गाड़ी खड़ी करनी उस पर टैक्स लगता था, एंट्री करनी तब टैक्स लगता था, जहाँ पे आप गाड़ी छोड़ के जाएंगे उस पर टैक्स लगता था। इन सब तमाम चीज़ों को इस बार जो है बंद कर दिया गया है। साइट्स को डेवलप किया जा रहा है, पार्किंग को छः गुना बढ़ाया जा रहा है और उसको बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से, और चॉपर्स की हम तीन कंपनीज को लेकर आ रहे हैं ताकि सस्ता पैकेज हमें मिले और हमारा टूरिस्ट जो बाई एयर जाना चाहे वो भी जाके दर्शन करके चार घंटे में वापस आ जाए।
होशियार सिंह जी, कनेक्टिविटी अपने आप में बहुत बड़ी समस्या है, कहीं से भी आते हैं, और इसके अलावा एक सबसे बड़ी समस्या डिजास्टर मैनेजमेंट की है। किस तरीके से डिजास्टर मैनेजमेंट को यहाँ पर देखा जा रहा है, क्योंकि आमतौर पर टूरिस्ट आते हैं, लैंडस्लाइड हो गया या फिर हाईवे पे कहीं फंस गए और रेस्क्यू में तीन चार दिन लग जाते हैं। ऐसे में हिमाचल का एक टूरिस्ट की नज़रों में वो स्थान नहीं बन पाता जो कि बनना चाहिए। इसके लिए क्या किया जा रहा है और क्या किया जाना चाहिए?
जहाँ तक डिज़ास्टर मैनेजमेंट की बात है, मैं समझता हूँ कि डिज़ास्टर मैनेजमेंट में सरकार को बहुत गंभीर रूप से काम करना चाहिए और डिज़ास्टर की जो टीम है, हर पॉइंट पर डिज़ास्टर टीम होनी चाहिए। जब भी ऐसे लैंडस्लाइड्स होते हैं या रास्ता बंद होता है तो इमीडिएटली उस पर एक्शन होना चाहिए। और मेरे ख्याल से सरकार।
इस पे इस पे इस पे I want to add one point. मैं आपको खुशखबरी देना चाहूँगा कि हमारे कैबिनेट में मंजूरी मिली है 790 करोड़ रुपया डिज़ास्टर मैनेजमेंट की एक नई बटालियन को हिमाचल में खड़ा करने के लिए भारत सरकार ने अनुमति दे दी है और नूरपुर के अंदर ये कंटोनमेंट इस्टेब्लिश हो रहा है। नूरपुर इसलिए पॉइंट लिया गया कि नूरपुर से वहाँ पे छः हेलीपैड बनेंगे और वो उत्तराखंड और जे के भी कवर करेंगे और हिमाचल का पूरा एरिया वो कवर करेंगे ताकि कहीं किसी किस्म का डिज़ास्टर होगा तो उसको वहीं से टैकल किया जाए।
जी, तो समय की नज़ाकत को देखते हुए इस चर्चा को यहीं विराम देना होगा, लेकिन उम्मीद करते हैं कि सरकार में बैठे वो तमाम लोग इस जो इस चर्चा को देख रहे हैं, क्योंकि हमारे साथ जो चर्चा में जुड़े हुए हैं वो लोग सरकार की नीतियों में खासकर पर्यटन को लेकर मददगार हैं, शामिल हैं। ऐसे में उम्मीद यही की जानी चाहिए कि इस चर्चा के पॉइंट्स को, बिंदुओं को लेते हुए पर्यटन के डेवलपमेंट के लिहाज से काम किया जाएगा और हिमाचल पर्यटन को आने वाले भविष्य में चार चांद लगेंगे। नमस्कार।
In association with VVM Education Society, The Quartz Hotel, Dhaba Junction, Villa Camellia, Prashanti Construction Company Private Limited.